The topic we will be discussing in this video is plasma proteins. So plasma proteins कौन कौन से plasma proteins होते हैं और उनके बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कशन करेंगे, जिसमें मेनली हम लोग डिस्कस करेंगे कि कौन सा प्लाज्मा प्रोटीन कहाँ प्रोड्यूस होता है और उसके क्या फंक्शंस होते हैं। और उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे functions of the plasma proteins, जो कि वंस अगेन एक इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट होता है। तो plasma Proteins का सबसे पहले हम लोगों को नॉर्मल कंसंट्रेशन पता होना चाहिए हमारे ब्लड के अंदर। तो इसका नॉर्मल कंसंट्रेशन होता है 6.4 टू 8.3 ग्राम पर डेसीलीटर। कन्वीनियंस के लिए 6 टू 8 ग्राम पर डेसीलीटर भी याद किया जा सकता है। मेनली चार plasma Proteins हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होते हैं। सबसे पहला प्लाज्मा प्रोटीन होता है albumin, second is globulin, third is fibrinogen and fourth is prothrombin. इसमें से जो ग्लोबुलिन होते हैं उस वो फर्दर तीन टाइप्स के होते हैं, alpha globulin, beta globulin and gamma globulin, जिसके अंदर फर्दर दो दो सब यूनिट्स हो सकते हैं, alpha one, alpha two, beta one, beta two and gamma one, gamma two. तो ये मेनली चार टाइप्स ऑफ plasma Proteins होते हैं जिनको हम लोग एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम लोग ग्लोबुलिन से स्टार्ट करेंगे, फिर फिब्रिनोजन, फिर प्रोथ्रोम्बिन डिस्कस करेंगे एंड लास्ट में albumin डिस्कस करेंगे। और उसके बाद हम लोग functions of the plasma protein बहुत ईजिली समझ पाएंगे। सबसे पहले ग्लोबुलिन की अगर हम लोग बात करें तो ग्लोबुलिन में सबसे पहले हम लोगों को दो बातें समझनी है। सबसे पहले ग्लोबुलिन के टाइप्स क्या होते हैं, तो टाइप्स हमने पहले डिस्कस कर लिया, अल्फा ग्लोबुलिन, बीटा ग्लोबुलिन और गामा ग्लोबुलिन होता है। फिर ग्लोबुलिन को प्रोड्यूस कौन करता है, तो globulins are produced by the tissue macrophages of the liver, spleen और बोन मैरो। तो मेनली जो अल्फा और बीटा ग्लोबुलिन होते हैं वो tissue macrophages of the liver से ही प्रोड्यूस हो जाते हैं। मोस्ट ऑफ द ग्लोबुलिन्स को यही प्रोड्यूस करता है, लीवर के टिश्यू मैक्रोफेजेस। जो गामा ग्लोबुलिन होता है उनका प्रोडक्शन जो होता है वो प्लाज्मा सेल से होता है। यही गामा ग्लोबुलिन्स जो होते हैं इन्हीं को हम लोग एंटीबॉडीज़ कहते हैं, जो कि ह्यूमरल इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जो कि प्लाज्मा सेल से सिक्रीट होते हैं। तो ये हमें समझ में आ गया कि ग्लोबुलिन्स प्रोड्यूस कौन करता है। अब हम लोग functions of the globulin discuss करेंगे, उसके लिए हम लोग different forms of the globulin discuss करेंगे। ये ग्लोबुलिन हमारे बॉडी ब्लड के अंदर डिफरेंट फॉर्म्स में प्रेजेंट होता है और डिफरेंट फंक्शंस को फंक्शंस परफॉर्म करता है। इसको, इस पूरे फॉर्म्स को याद करने का एक ट्रिक है ग्लिच इन एसी। ये एक निमोनिक है, G L I T C H, glitch in A C. G for glycoprotein, ये ग्लोबुलिन ग्लाइकोप्रोटीन के फॉर्म में भी हो सकता है। एल फॉर लाइपोप्रोटीन, लाइपोप्रोटीन जो होते हैं वो भी एक्चुअली में ग्लोबुलिन्स ही होते हैं, जो कि हमें प-, हम लोग बायोकेमिस्ट्री में और डिटेल में डिस्कस करते हैं कि मेनली और, अ, अ, फोर टाइप्स ऑफ लाइपोप्रोटीन होते हैं, high density lipoprotein, low density lipoprotein और L D L, very low density lipoprotein और वी एल डी एल और काइलोमाइक्रोन्स के फॉर्म में प्रेजेंट हो सकते हैं। तो ये जो फॉर्म होता है ग्लोबुलिन का लाइपोप्रोटीन, इसका फंक्शन होता है लिपिड मेटाबॉलिज्म का। तो ये एक फंक्शन हो गया, अ, ग्लोबुलिन्स का, जिसमें लिपोप्रोटीन फॉर्म का फंक्शन हो जाता है लिपिड मेटाबॉलिज्म।
Next immunoglobulins, I for immunoglobulins. Immunoglobulins भी जो भी होते हैं, जो होते हैं वो भी ग्लोबुलिन्स होते हैं जिनको हम लोग एंटीबॉडीज़ कहते हैं। ये गामा ग्लोबुलिन्स होते हैं और ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं ह्यूमरल इम्यूनिटी के लिए। Next T for transferrin. Transferrin जो होता है वो आयरन बाइंडिंग करने का काम करता है। And C for ceruloplasmin. Ceruloplasmin एक ऐसा फॉर्म है ग्लोबुलिन का जिसका काम होता है कॉपर को बाइंड करने का। H for haem agglutinin. Haem agglutinin भी एक फॉर्म ऑफ ग्लोबुलिन ही होता है जो कि एक्चुअली में एंटीबॉडीज़ होते हैं against the red cell antigen. हमारे ब्लड के अंदर जनरली जो ए बी ओ सिस्टम का हमें, अ, अ, हम लोग ब्लड ग्रुपिंग सिस्टम आगे पढ़ेंगे तो, अ, जो हमारा आर बी सी होता है, आर बी सी पे कुछ एंटीजन्स प्रेजेंट होते हैं और उन एंटीजन्स के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ भी हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती हैं। उस, अ, उस एंटीजन्स के अपोजिट एंटीबॉडीज़ एक्चुअली में हम लोगों के ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती है। मीन्स, अ, क्या होता है कि अगर if this is an R B C, अगर ये एक आर बी सी है और आर बी सी पे अगर, अ, एक एंटीजन प्रेजेंट होता है ए एंटीजन, तो हमारे ही ब्लड के अंदर उसकी, अ, बी एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी। अगर इसके अंदर प्रेजेंट होगा, अ, बी एंटीजन प्रेजेंट होगा तो हमारे ब्लड के अंदर ए एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी। अगर इस आर बी सी के अंदर हमारे ए बी एंटीजन प्रेजेंट होगा तो हमारे अंदर कोई भी एंटीबॉडीज़ नहीं होगी। और अगर हमारे अंदर ओ एंटीजन प्रेजेंट होगा, मतलब अगर कोई एंटी, एंटीजन नहीं है तो फिर हमारे अंदर दोनों एंटीबॉडीज़ होंगी, ए बी एंटीबॉडीज़ होंगी। क्लियर? तो ये सारी चीज़ें, अ, अ, हम लोग ब्लड ग्रुप में और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये जो एंटीबॉडीज़ हमारे प्लाज्मा के अंदर प्रेजेंट हैं वो एक्चुअली में क्या होते हैं, हीम एग्लूटिनिन्स होते हैं, हीम एग्लूटिनिन्स होते हैं जो कि एक फॉर्म ऑफ ग्लोबुलिन होता है। ठीक है, तो ये हो गया glitch. In A C, A C means A, A C में A stands for angiotensinogen. Angiotensinogen का फंक्शन हम लोग सी वी एस के अंदर बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं कि ये ब्लड प्रेशर के रेगुलेशन में काम करता है। And C for coagulation factor, जिनका काम क्या होता है, क्लॉटिंग में होता है। तो ये सारे के सारे हमने, अ, ग्लोबुलिन्स के फॉर्म्स डिस्कस किए और फंक्शंस डिस्कस किए। तो ग्लोबुलिन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे फिब्रिनोजन एंड प्रोथ्रोम्बिन के बारे में। सो ये फिब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन जो होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं लीवर से। तो मेनली जो प्लाज्मा प्रोटीन्स है वो लीवर से ही प्रोड्यूस होंगे। albumin भी लीवर से प्रोड्यूस होगा, फिब्रिनोजन प्रोथ्रोम्बिन भी लीवर से प्रोड्यूस होंगे। ग्लोबुलिन में भी अल्फा और बीटा ग्लोबुलिन जो होता है वो mainly tissue macrophages of the liver से ही प्रोड्यूस होता है। बस गामा ग्लोबुलिन जो होता है वो प्लाज्मा सेल से प्रोड्यूस होता है। तो ये हम लोग production of the plasma proteins को हम लोग समझ चुके हैं कि कौन-कौन कहाँ से प्रोड्यूस होता है। फिब्रिनोजन जो होता है वो हम लोग कहते हैं कि it is a precursor. अब इसका फंक्शन अगर हम लोग डिस्कस करें तो fibrinogen is a precursor of the fibrin और ये हेल्प करता है ब्लड क्लॉटिंग में। जब हम लोग ब्लड क्लॉटिंग मैकेनिज्म आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे फर्दर वीडियोस के अंदर, तो उसके अंदर हम लोग देखेंगे कि रोल ऑफ फिब्रिन क्या होता है, रोल ऑफ थ्रोम्बिन क्या होता है। और ये थ्रोम्बिन जो होता है वो प्रोथ्रोम्बिन से बनता है, फिब्रिन जो होता है वो फिब्रिनोजन से बनता है। और ये कैसे ब्लड क्लॉटिंग में काम करता है ये हम लोग इसका मैकेनिज्म ला, लास्ट में डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी हम लोग को फंक्शंस पता होना चाहिए कि फिब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन ये दोनों के दोनों जो होते हैं वो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, जिसमें fibrinogen is a precursor of fibrin and prothrombin is a precursor of thrombin. Next हम लोग जो प्लाज्मा प्रोटीन डिस्कस करने जा रहे हैं डिटेल में, that is albumin.
albumin भी once again it is also produced in liver, हमें पता है कि ये भी लीवर में प्रोड्यूस होगा। ये मैक्सिमम क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है। 55% ऑफ द plasma proteins जो होते हैं वो albumin ही होते हैं, मैक्सिमम अमाउंट में प्रेजेंट होता है। और ये स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट होता है, स्मॉलेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन होता है, बहुत ही छोटा सा प्लाज्मा प्रोटीन होता है, छोटे छोटे प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं ये। इनका मॉलिकुलर वेट याद करना थोड़ा इंपॉर्टेंट है, 69,000, अ, इसका, अ, अ, मॉलिकुलर वेट होता है। और बाकी सबका मॉलिकुलर वेट याद करने का ज़रूरत नहीं है, कंसंट्रेशन याद करने का ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी वैल्यूज़ दी होती हैं Blood Physiology के अंदर जिसको इग्नोर करना पड़ता है, क्योंकि उतना याद करना पॉसिबल नहीं है, और याद कर भी लेंगे तो ट्रांजिएंटली याद हो पाएगा, लॉन्ग टर्म के लिए याद करना पॉसिबल नहीं है। तो normal concentration of the plasma protein पता हो गया, बहुत है। albumin का अगर हम लोगों को कंसंट्रेशन आप याद कर सकते हो तो ठीक है, लेकिन वो भी ज़रूरत नहीं पड़ता है। Molecular weight of the albumin कभी-कभी पूछ लिया जाता है, इसलिए ये याद करना इंपॉर्टेंट है। Next functions of the albumin की अगर हम लोग बात करें तो albumin का जो एक प्री फॉर्म होता है, प्रिकर्सर फॉर्म होता है, जिसको हम लोग प्री albumin कहते हैं, उसका फंक्शन होता है कि वो, अ, triiodothyronine and, uh, thyroxine that is T three and T four को बाइंड करने का काम करता है। ये प्री albumin का फंक्शन हो गया। albumin जो होता है उसका मेनली दो फंक्शंस होता है, जिसमें सबसे पहला फंक्शन होता है it maintains the colloidal osmotic pressure. ये colloidal Osmotic pressure को मेंटेन करने का काम करता है और बाइंडिंग एंड कैरियर प्रोटीन का काम करता है for different drugs, for different metals, for different ions, उन सब के लिए बाइंडिंग और कैरियर प्रोटीन का भी काम करता है। बट जो मेन काम होता है albumin का वो यही होता है कि वो मेंटेन करता है colloidal Osmotic pressure को। ये कैसे मेंटेन करता है ये हम लोग अभी डिटेल में और, और डिटेल में डिस्कस करेंगे, पर ये इंपॉर्टेंट फंक्शन albumin का हमें हमेशा याद होना चाहिए कि ये मेंटेन करता है colloidal Osmotic pressure को। अब हम लोग डिस्कस करते हैं इस colloidal Osmotic pressure को और डिटेल में डिस्कस करते हैं, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे concept of Starling forces. So colloidal osmotic pressure को डिटेल में डिस्कस करने के लिए हम लोग समझ रहे हैं concept of Starling forces. Total चार Starling forces हम लोग डिस्कस करेंगे और इन सबको हम लोग बहुत ईजी कंसेप्ट है, आराम से समझ में आएगा। सबसे पहले हमें पता है कि हमारे, अ, वेस्कुलर सिस्टम के अंदर, अ, आर्टरी होती है, वेन होती है और इसको कनेक्ट कर रही कैपिलरीज होती है। कैपिलरीज का भी आर्टेरियल एंड होता है और वीनस एंड होता है। क्लियर। अब क्या होता है कि जो हमारा ब्लड है वो सपोज आर्टरी से वेन की तरफ जाता है और इस ब्लड में यहाँ पे क्या है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड है और यहाँ पे डिफरेंट टिश्यूज़ होंगे जिनको ब्लड दिया जाता है, जिनसे न्यूट्री-, न्यूट्रिएंट और, अ, एक्सचेंज, न्यूट्रिएंट एक्सचेंज किया जाता है, गैसेस का एक्सचेंज होता है, वो सारी चीज़ें पता है हम लोगों को। तो अब क्या हुआ कि आर्टरी से जो भी ब्लड आया उस ब्लड के अंदर एक्चुअली में क्या होगा कि वाटर भी होगा और plasma proteins भी होगा, मीन्स प्लाज्मा भी होगा, अ, सेल्स भी होंगे और plasma proteins भी होंगे। तो इसमें जो फ्लूइड कंपोनेंट होता है ब्लड का वो रिस्पॉन्सिबल होता है हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर नाम से ही समझ में आ रहा है, hydro means water. So water का जो कंटेंट है, जो फ्लूइड कंटेंट है, उसकी वजह से जो प्रेशर लगता है उसको हम लोग हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कहते हैं। और ये प्रेशर हमेशा पुशिंग प्रेशर होता है, ये हमेशा क्या करता है, पुश करता है। क्लियर। और जो सेकंड जो plasma proteins या फिर कोलोइड्स की वजह से जो प्रेशर लगता है जिसको हम लोग Osmotic pressure कहते हैं, colloidal Osmotic pressure कहते हैं, ये जो प्रेशर होता है वो हमेशा पुलिंग प्रेशर होता है, वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, ठीक है ना। ऐसा प्रेशर होता है जो कि पुल करता है अपनी तरफ। क्लियर? ये बेसिक पता हो गया कि हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जनरली फ्लूइड या फिर वाटर की वजह से लगता है, जो कि जनरली पुशिंग प्रेशर होता है, जो कि अपने से दूर प्रेशर लगाता है, अब पुशिंग प्रेशर लगाता है। और जो colloidal osmotic pressure होता है वो प्लाज्मा प्रोटीन और कोलॉइड की वजह से लगता है, जो कि पुलिंग प्रेशर होता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, ऐसा प्रेशर होता है। क्लियर? अब सिंपल सी बात है कि ये जो ब्लड है इसका जो वाटर वाला कंपोनेंट होगा, इसके अंदर जो वाटर वाला पार्ट होगा वो यहाँ पे क्या लगा रहा होगा, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर लगा रहा होगा। तो hydrostatic pressure of the capillaries लग रहा होगा यहाँ से, जो कि पुशिंग प्रेशर होगा, जो कि बाहर की तरफ, बाहर की तरफ लग रहा होगा। क्लियर? तो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो कि कैपिलरी का हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है, जिसको हम लोग पीसी से डिनोट कर रहे हैं, ये सबसे पहला प्रेशर हो गया। सेकेंड प्रेशर हो गया Osmotic pressure, जो कि कैपिलरी लगा रहा होगा, मतलब कैपिलरी के अंदर जो प्रोटीन्स, plasma proteins प्रेजेंट है, ये plasma proteins अपनी तरफ अट्रैक्टिव फोर्स लगा रहे होंगे, प्रेशर लगा रहे होंगे, जिसकी वजह से osmotic pressure of the capillaries का डेवलपमेंट हो रहा है, जिसको हम लोग पाई सी से डिनोट कर रहे हैं। थर्ड प्रेशर जो होता है वो क्या होगा कि अब ये जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, इस इंटरस्टिशियल फ्लूइड के अंदर भी, इसका इंटरस्टिशियल फ्लूइड है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसके अंदर भी वाटर भी होगा, मतलब फ्लूइड भी होगा, और इसके अंदर डिफरेंट कोलोइडल पार्टिकल्स भी होंगे और डिफरेंट प्रोटीन्स भी होंगे। क्लियर है? तो ये जो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो ये लगा रहा होगा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड जो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर लगा रहा होगा अपने वाटर वाले कंपोनेंट की वजह से, उसको हम लोग hydrostatic pressure due to interstitial fluid कहेंगे, जिसको हम लोग पी आई एफ से डिनोट करते हैं। ये थर्ड प्रेशर हो गया, जो कि एक पुशिंग प्रेशर होगा, जो कि जो कि एक पुशिंग प्रेशर होगा। और इसके जो कोलोइडल पार्टिकल्स और जो प्रोटीन्स, इंटरस्टिशियल फ्लूइड के जो कोलोइडल पार्टिकल्स और प्रोटीन्स जो प्रेशर लगा रहे होंगे, जो पुलिंग प्रेशर लगा रहे होंगे, अपनी तरफ पुल करने वाला प्रेशर लगा रहे होंगे, वो osmotic pressure due to interstitial fluid होगा, जिसको हम लोग पाई I F से डिनोट करते हैं। तो ये मेनली चार Starling forces लगते हैं किसी भी आ, किसी भी सिस्टम के अंदर। सबसे पहला होता है हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ऑफ कैपिलरीज, जिसको हम लोग पीसी से डिनोट करते हैं। Osmotic pressure of the capillary होता है, फिर hydrostatic pressure of the interstitial fluid and osmotic pressure of the interstitial fluid. ये चार Starling forces होते हैं। अब ये चार Starling forces अगर कैपिलरी के आर्टेरियल एंड पे लग रहे हैं तो ये कैपिलरी के वीनस एंड पे भी लग रहे होंगे, सिमिलर ऐसे ही प्रेशर्स लग रहे होंगे। पर क्या होता है कि जो कैपिलरी के जो आर्टेरियल एंड पे जो ये चारों प्रेशर्स होते हैं वो ऐसे बैलेंस होते हैं कि यहाँ से क्या होता है कि ब्लड का नेट फिल्ट्रेशन होता है। क्लियर? और जो वीनस एंड पे होता है वो प्रेशर्स ऐसे होते हैं, उनकी वैल्यूज़ ऐसी होती हैं कि इसकी वजह से क्या होता है कि ब्लड का नेट एब्जॉर्प्शन होता है। तो यहाँ से ब्लड का नेट फिल्ट्रेशन होगा तभी तो यहाँ पे सारे न्यूट्रिएंट्स पहुँचेंगे, यहाँ पे सारे आ, आ, सारे न्यूट्रिएंट्स पहुँचेंगे और जितने भी गैसेज है वो पहुँचेंगे, और यहाँ से फिर नेट एब्जॉर्प्शन हो जाता है वीनस एंड में और फाइनली ये ब्लड निकल जाता है अपने वेन्स में। अगर कुछ एक्सेस ऑफ the fluid यहाँ पे इकट्ठा हो गया, मतलब फिल्ट्रेशन और एब्जॉर्प्शन हो रहा है, अगर फिल्ट्रेशन और एब्जॉर्प्शन में कुछ इम्बैलेंस हुआ जिसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पे क्या हो गया कि फ्लूइड का कलेक्शन होने लग गया, तो उसको क्लियर कर दिया जाता है by lymphatics. So excess of the fluid जो कि एक्युमुलेट हो सकता है इंटरस्टिशियल फ्लूइड में, उसको क्लियर कर दिया जाता है बाई लिम्फेटिक्स।
क्लियर? अब क्या होता है कि ये जो colloidal Osmotic pressure है जो कि प्लाज्मा कोलोइड्स की वजह से हो रहा है, जिसको osmotic pressure of the Pisces जिसको हमने कहा, जो कि प्लाज्मा के अंदर प्रेजेंट कोलोइड्स की वजह से जो Osmotic pressure का डेवलपमेंट हो रहा है, इसको हम लोग ऑन्कोटिक प्रेशर भी कहते हैं। जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड्स की वजह से जो Osmotic pressure बन रहा है उसको हम लोग ऑन्कोटिक प्रेशर नहीं कहते हैं। सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा कोलोइड्स की वजह से जो colloidal Osmotic pressure बन रहा है उसको हम लोग ऑन्कोटिक प्रेशर भी कहते हैं। तो ये हम लोगों को concept of the Starling forces समझ में आ गया कि क्या होता है। थोड़ा सा इसका मैथमेटिक्स भी समझ लेते हैं कि आर्टेरियल एंड पे अगर हम लोग बात करें तो पीसी की वैल्यू थर्टी होती है, पीआईएफ की वैल्यू माइनस थ्री होती है, पाईसी की वैल्यू ट्वेंटी एट होती है और पाई आई एफ की वैल्यू एट होती है। इसमें इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है पाईसी। पाईसी मतलब क्या हो गया, osmotic pressure due to capillaries, जो plasma proteins की वजह से जो Osmotic pressure लग रहा है, यही तो मेन ऑस्मोटिक, यही तो मेन Osmotic pressure है जिसके बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जो कि albumin की वजह से हो रहा है, क्योंकि प्लाज्मा के अंदर albumin प्रेजेंट है। albumin एक तरह का प्लाज्मा प्रोटीन है और प्लाज्मा प्रोटीन जो होता है albumin ही मैक्सिमम क्वांटिटी में प्रेजेंट है और यही मेनली रिस्पॉन्सिबल है colloidal Osmotic pressure को मेंटेन करने के लिए। क्लियर? तो अब हम लोगों को नेट अगर हम लोग निकालें इस पूरे के पूरे प्रेशर्स का, तो जितने भी बाहर निकालने वाले प्रेशर्स हैं, जैसे कि थर्टी हो गया, पी आई एफ जो होता है ना, ये जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड से जो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर लगता है वो लगता तो पुशिंग प्रेशर है, लेकिन ये काम करता है पुलिंग प्रेशर का, ठीक है ना, इसीलिए इसका प्रेशर माइनस थ्री होता है। पाई सी ट्वेंटी एट होता है और पाई आई एफ जो होता है वो एट होता है। तो हमने पहले सबसे पहले, आ, सबसे पहले आ, ऐसे फोर्सेस जो कि प्रमोट कर रहे हैं फिल्ट्रेशन को वो लिख लिया, जैसे कि थर्टी हो गया, थ्री हो गया और एट हो गया, ये प्रमोट कर रहे हैं फिल्ट्रेशन को। और जो एब्जॉर्प्शन करवा रहे हैं, जैसे कि मेनली क्या हो गया, वो कौन सा हो गया, जो प्रेशर हो गया वो हो गया Osmotic pressure जो कि ट्वेंटी एट है। तो ये पूरा अगर हम लोग इसका नेट निकालते हैं तो वो plus thirteen millimetre of mercury आ जाता है। इसका मतलब ये क्या हो रहा है कि आर्टेरियल एंड पे नेट फिल्ट्रेशन देखने को मिल रहा है। वीनस एंड की अगर हम लोग बात करें तो वैल्यूज़ हो जाती है, पीसी हो जाता है टेन, पी आई एफ हो जाता है माइनस थ्री, पाई सी हो जाता है ट्वेंटी एट और पाई आई एफ जो होता है वो एट हो जाता है। बस cap hydrostatic pressure of the capillaries जो होती हैं वो चेंज हो जाती हैं, यहाँ थर्टी होती है आर्टेरियल एंड पे और यहाँ पे टेन हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है नेट एब्जॉर्प्शन होता है वीनस एंड पे, क्योंकि इसकी वैल्यू आती है minus seven millimetre of mercury. तो यहाँ से नेट फिल्ट्रेशन होता है, यहाँ से नेट एब्जॉर्प्शन होता है, जो भी एक्सेस ऑफ द फ्लूइड यहाँ पे कलेक्ट होता है उसको लिम्फेटिक्स के थ्रू क्लियर कर दिया जाता है। यही है कंसेप्ट ऑफ Starling forces. हम लोगों को मेनली चार इंपॉर्टेंट Starling forces के बारे में पता होना चाहिए और ये कैसे वर्क करते हैं हम लोगों को ये पता होना चाहिए। तो ये colloidal Osmotic pressure हम लोगों को समझ में आ गया कि कैसे albumin इसको मेंटेन करता है। नेक्स्ट, इसका एक क्लिनिकल कोरिलेशन या फिर एक अप्लाइड हम लोगों को पता होना चाहिए। सो एक अप्लाइड क्लिनिकल कोरिलेशन है जिसको कह सकते हैं हम लोग if it is the case of hypoproteinemia, specially hypoalbuminemia का अगर केस आ जाता है तो albumin का क्वांटिटी हमारे ब्लड के अंदर कम हो जाएगा।
जिसकी वजह से ब्लड के अंदर जो ब्लड जो Osmotic pressure लगा रही थी वो इतना Osmotic pressure नहीं लगा पाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि फिल्ट्रेशन जो होगा वो बहुत ज़्यादा होने लगेगा। ऑब्वियस सी बात है कि ब्लड का Osmotic pressure क्या कर रहा था, फ्लूइड को ब्लड की तरफ खींच रहा था। अब ब्लड, ब्लड का Osmotic pressure कम हो गया तो क्या हुआ कि उसकी वजह से फ्लूइड जो है वो ब्लड की तरफ नहीं आ पा रहा है, ज़्यादा फिल्ट्रेशन हो पा रहा है, तो मतलब बाहर की तरफ ज़्यादा निकलने लगेगा ब्लड, और बाहर की तरफ अगर ब्लड ज़्यादा निकलने लगेगा इंटरस्टिशियल फ्लूइड के अंदर फ्लूइड का कलेक्शन हो जाएगा, जिसको हम लोग इडीमा कह देंगे। ये जनरली देखने को मिलता है किडनी डिजीज़ के अंदर, लीवर डिजीज़ के अंदर या फिर माल न्यूट्रिशन के केसेस के अंदर। ऑब्वियस सी बात है कि किडनी डिजीज़ के अंदर क्या होगा कि due to the leakage of the plasma proteins, plasma proteins की क्वांटिटी कम हो सकती है, albumin की क्वांटिटी कम हो सकती है। लीवर डिजीज़ के अंदर क्या होता है कि लीवर ही रिस्पॉन्सिबल होता है प्लाज्मा प्रोटीन के फॉर्मेशन के लिए। ये हमने डिस्कस किया था कि जितने भी प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं और उसमें भी albumin मेनली अगर देखा जाए तो वो लीवर ही प्रोड्यूस करता है। तो लीवर डिजीज़ के अंदर भी क्या होगा कि there is a decreased और defective production of the albumin, इस वजह से हाइपो एल्बुमिनीमिया देखने को मिल सकता है। माल न्यूट्रिशन, अगर प्रोटीन इनटेक ही कम हो रहा है तो इस वजह से भी प्रोटीन डेफिशिएंसी हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो लीड कर सकती हैं टू the hypoproteinaemia और हाइपो एल्बुमिनीमिया के स्टेट में, जिसकी वजह से क्या होगा कि अब फिल्ट्रेशन जो होगा वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि ब्लड का जो Osmotic pressure है वो कम हो चुका है, तो फिल्ट्रेशन बढ़ जाएगा बहुत ज़्यादा then री then absorption, जिस वजह से क्या होगा कि इडीमा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड जो होगा उसका एकुमुलेशन होने लगेगा, जिसको हम लोग क्या कह देंगे, इडीमा कह देंगे। तो इडीमा की कंडीशन डेवलप हो सकती है। तो ये एक क्लिनिकल कोरिलेशन है जो कि हम लोगों को पता होना चाहिए। Now next part of the video में हम लोग आ चुके हैं, जिसमें हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं functions of the plasma protein. ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और इस पर शॉर्ट नोट्स आता ही आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है functions of the plasma protein, जिसको हम लोग अब डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो प्लाज्मा प्रोटीन के फंक्शन को याद करने के लिए आप ये समझ लें कि प्लाज्मा प्रोटीन्स की रासलीला को हम लोगों को यहाँ पे समझना है। ये एक्चुअली में निमोनिक है प्लाज्मा प्रोटीन्स की रासलीला, जिसमें प्लाज्मा प्रोटीन्स जितने भी हमने पढ़े हैं उनके फंक्शंस, उनके फंक्शंस हो जाते हैं। मतलब albumin हमने पढ़ा, ग्लोबुलिन पढ़ा, फिब्रिनोजन पढ़ा, प्रोथ्रोम्बिन पढ़ा, उनके फंक्शंस हो जाएंगे। और की रास लीला, रास फॉर आर ए ए एस, और रास एक निमोनिक है जो कि ज-, हम लोगों को हेल्प करेगा याद करने के लिए कि इनके और क्या-क्या फंक्शंस होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग albumin का फंक्शन जानते हैं कि ये इसका मेन इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है कि ये मेंटेन करता है colloidal osmotic pressure को। तो प्लाज्मा प्रोटीन का सबसे पहला फंक्शन हो गया it maintains the colloidal osmotic pressure which is done by the help of albumin. Next हमें पता है कि ग्लोबुलिन में गामा ग्लोबुलिन का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है ह्यूमरल इम्यूनिटी का, तो ये इम्यून फंक्शन का भी काम करता है प्लाज्मा प्रोटीन। नेक्स्ट हमें पता है कि सेरुलोप्लाज्मिन हमने पढ़ा था, ट्रांसफेरिन पढ़ा था, जो कि ग्लोबुलिन के डिफरेंट फॉर्म्स थे, तो वो सारे क्या कर रहे थे, ट्रांसपोर्ट करने का काम कर रहे थे, आयरन से बाइंड करके, कॉपर से बाइंड कर करके ट्रांसपोर्ट करने का काम कर रहे थे। तो नेक्स्ट फंक्शन हो जाता है ट्रांसपोर्ट फंक्शन, जिसमें plasma protein different hormones, different drugs, different metals जैसे कि आयरन, कॉपर, इन सबसे बाइंड कर करके इनको ट्रांसपोर्ट करवाने का काम करता है।
नेक्स्ट हमने पढ़ा था जो प्लाज्मा प्रोटीन वो था फिब्रिनोजन एंड प्रोथ्रोम्बिन, जिसका फंक्शन हो जाता है coagulation of the blood. Obviously बात है ये क्लॉटिंग एंड कोएगुलेशन में हेल्प करते हैं। और एक और फंक्शन हो जाता है जिसको हम लोग कहते हैं viscosity of the blood. Viscosity of the blood के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है फिब्रिनोजन मेनली एंड albumin. ये विस्कोसिटी ऑफ द ब्लड के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्लियर? तो ये प्लाज्मा प्रोटीन्स के फंक्शंस हो गए। नेक्स्ट हमने क्या कहा था, प्लाज्मा प्रोटीन के फंक्शंस को याद करने का जो ट्रिक है वो है प्लाज्मा प्रोटीन्स की रासलीला। तो प्लाज्मा प्रोटीन्स के फंक्शंस हम लोग को पता चल गए और इसकी रासलीला मतलब इसके आर ए ए एस रास एक ट्रिक है जो कि आगे के फंक्शंस हम लोगों को याद करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट फंक्शन होता है रिजर्वियर फंक्शन। इसको क्या होता है, इसका रिजर्वियर फंक्शन होता है मतलब क्या करता है कि डिफरेंट जो हार्मोन्स है, डिफरेंट जो ड्रग्स हैं, डिफरेंट जो मेटल्स हैं, उन सबको क्या करता है ये स्टोर करके रखने का रखता है जब तक इनकी ज़रूरत ना पड़े। तो ये प्लाज्मा प्रोटीन्स में ये सारी चीज़ें स्टोर्ड भी रहते हैं, इनको ट्रांसपोर्ट तो कर ही रहा है ये, साथ ही साथ इनको स्टोर करने का भी काम करता है, जब ज़रूरत पड़ती है ये इसको रिलीज़ कर देता है। तो ये इसका रिजर्वियर फंक्शन हो गया। A for arterial blood pressure के मेंटेनेंस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। हमें पता है कि ब्लड के विस्कोसिटी के लिए भी रिस्पॉन्सिबल प्लाज्मा प्रोटीन था और इसी विस्कोसिटी की वजह से blood pressure of the arteries, arterial blood pressure जो होता है वो भी मेंटेन रह पाता है हमारे बॉडी के अंदर। नेक्स्ट ए स्टैंड करता है for acid base balance. Acid base balance का भी इसका काम होता है जिसको हम लोग बफर मैकेनिज्म कहते हैं। तो प्लाज्मा प्रोटीन जो होता है वो ज़्यादा पीएच में चेंज नहीं होने देता है ब्लड के अंदर, क्योंकि ये एक बफर की तरह वर्क करता है। And next is S for stability of the blood के लिए भी ये रिस्पॉन्सिबल होता है। मेनली इसके अंदर ग्लोबुलिन और फिब्रिनोजन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और अगर लॉस ऑफ स्टेबिलिटी हो जाता है, मतलब अगर ब्लड का स्टेबिलिटी नहीं मेंटेन हो पाएगा तो उसकी वजह से क्या होगा, रूले फॉर्मेशन हो जाता है of RBC. Rouleaux formation of the RBC में क्या होता है कि जनरली आरबीसी एक दूसरे से अलग होते हैं, बट रूले फॉर्मेशन में क्या होता है कि आरबीसी एक दूसरे के ऊपर पाइलअप हो जाते हैं, जैसे कि कॉइन्स का एक स्टैक बनता है ना, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक, वैसे ही रूले फॉर्मेशन हो जाता है आरबीसी का अगर लॉस ऑफ स्टेबिलिटी हो जाए तो। तो ये mainly functions of the plasma protein होते हैं, जिसमें हम लोग एक एक प्लाज्मा प्रोटीन्स के फंक्शंस को पहले लिख देंगे और उसके बाद फिर रास लिख देंगे, that is R A A S, जिसका हमने, जो हमने निमोनिक में डिस्कस किया। So this was all about this video. If you like this video, please hit the like button, do share with your friends and subscribe our channel. If you want notes for this video or more such videos, message me on my Instagram handle. Link is given in the description below. Thank you.